मद्यप्रदेश की सीधी में भयंकर सड़क हाथसा हुआ है सीधी से सतना की ओर जा रही बस नहर में गिर गए बस में तक्रीबन 50 लोग सवार थे जिसमें जादा तर नर्सिंग के स्टूरेंट्स थे इस हाथसे में अब तक नहर में से 38 शवों को निकाला जा चुका है और फिलहाल NDRF, SDRF समेथ कई टीमें अभी भी नहर में से लोगों को निकालने में जुटी है मीडिया रिपोर्ट्स की मुताबिक सामने से आ रही बुलेरो गाड़ी को साइट देने के दौरान ये बड़ा हाथसा हुआ बात करीब सुबस साड़े साथ बजे की है जब बेकाबू बस नहर में गिर पड़ी हाथसे में मरने वाले में जाद अतर नर्सिंग के चातर चातराएं है हाथसे के तुरंद बाद साथ लोग तो तैर कर बाहर आ गए थे लेकिन बाकी लोग फसे रह गए रेस्क्यू अपरेशन को देखते हुए बार सागर डैम में से निकलने वाले पानी को बंद कराए गया है और नहर में पानी का लेवल भी कब कर दिया गया है ताकि लोगों को खोजने में आसानी हो कि अपर दि lugना में लोग थे अव बाका हा खोणियो को धर्शन कुछा आसे साथ टूलत कर दोजने हो खातानी हो बाका क का आसे लोग कर दोड़़ पानी हो भी उनातिक वाले डिया है सीधी हाथसे पर दुख जताते हुए PM मोधी ने प्रधान मंत्री नैशनल रिलीफ फंड की तरफ से मृतिकों के परिजनों को 2-2 लाख रुपे का मुआफजा और घायलों को 50,000 रुपे की साहिता देने का एलान किया है साथ ही CM शिवरा सिंग चोहान ने मृतिकों के परिजनों के लिए 5 लाख रुपे की साहिता राशी देने की बात कही है निउस डेस्क दोल खता है झाल झाल